नमस्कार दोस्तों, AdviseTvtube चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो gulab ka paudha हमने अपने गमले में लगा रखा है, अपने पॉट में, अपने कंटेनर में लगा रखा है, उसकी देखभाल हमें कैसे करनी चाहिए। ज़मीन पे लगे पौधे की देखभाल और गमले में लगे पौधे की देखभाल में काफ़ी डिफरेंस होता है। अगर ज़मीन पे लगे पौधे पे आप थोड़ा कम भी देखभाल करेंगे तो भी वो अच्छे से ग्रो करता रहेगा, लेकिन अगर आपने गमले में थोड़ी सी भी असावधानी बरती, आपने थोड़ा सा भी उसमें ध्यान नहीं दिया तो आपका पौधा सूख भी सकता है। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दें, शेयर कर दें। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो गुलाब के पौधे की देखभाल करने से पहले हम पहले ये जान लेते हैं कि हमें गमले का साइज़ क्या चुनना चाहिए। अगर आप अपने गुलाब के पौधे को गमले में लगाना चाहते हैं तो उसकी साइज़ क्या रखना चाहिए। अगर आप छोटे साइज़ वाले पौधे लगा रहे हैं, बौनी किस्में लगा रहे हैं, तो आपका जो गमले का साइज़ होना चाहिए वो लगभग 12 इंच के आसपास होना चाहिए। अगर आप उससे थोड़ा बड़े गुलाब लगा रहे हैं तो 15 इंच का गमला होना चाहिए। और अगर आप वृक्ष गुलाब यानी जो एक पेड़ की तरह हो जाता है, अगर आप उसको लगा रहे हैं तो आपका गमला या कंटेनर अट्ठारह से अट्ठारह इंच से ऊपर ही होना चाहिए। कुल मिला के 12 इंच से छोटे पॉट में आपको गुलाब के पौधे नहीं लगाने हैं और जितना बड़ा पॉट रहेगा उतना आपके गुलाब के पौधे के लिए फ़ायदेमंद रहेगा। तो हमेशा बड़े साइज़ के पॉट का चुनाव करें। अब हम बात कर लेते हैं कि हम कौन से पॉट का चुनाव करें। सबसे पहले मैं वरीयता दूंगा मिट्टी के गमले। अगर आपको अच्छे से मिल जा रहे हैं तो आप मिट्टी के गमले में लगाएं, नहीं तो आप सीमेंट के गमले में लगाएं या फिर आप प्लास्टिक के गमले में भी लगा सकते हैं। प्लास्टिक का गमला आप एकदम लास्ट में चुनें। अगर आपको कोई गमले ना मिल रहे हों तभी आप प्लास्टिक के गमले में gulab ka paudha लगाएँ। चाहे आप प्लास्टिक के गमले चुन रहे हो, चाहे आप मिट्टी के गमले चुन रहे हो या फिर आप सीमेंट वाले गमले चुन रहे हो, आप किसी भी गमले में इसको लगा तो सकते हैं, लेकिन उस गमले में पानी निकलने की अच्छी व्यवस्था होनी चाहिए। यानी ड्रेनेज होल सिस्टम जो होता है उसका सही होना चाहिए, उसमें होल अच्छे से होना चाहिए ताकि आपका जो पानी, एक्स्ट्रा पानी आपके गमले में रहता है वो निकल जाए। अब हम बात कर लेते हैं कि अगर आप अपने पौधे को बार-बार मतलब उसकी स्थिति, उसकी जगह को चेंज करना चाहते हैं तो आप हल्के गमले का चुनाव कर सकते हैं। तब आप प्लास्टिक के कंटेनर या गमले का चुनाव कर सकते हैं। अगर आप बार-बार अपने पौधे को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करना चाहते हैं तो उसमें आपके प्लास्टिक के गमले ही बेहतर रहेंगे, क्योंकि ये काफ़ी हल्के होते हैं, कम वजन के होते हैं और आपको अपने पौधे उठाने में भी ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी और टूटने का भी इसमें काफ़ी कम डर रहता है। अगर बात की जाए मिट्टी वाले गमले की, तो मिट्टी वाले गमले बहुत जल्द टूट जाते हैं। अगर थोड़ा सा भी वो गिर गए तो आपके गमले टूट सकते हैं। तो अगर ऐसी स्थिति हो कि आपको बार-बार अपने गमले इधर से उधर करने पड़ रहे हैं तो आप प्लास्टिक के गमले का चुनाव कर सकते हैं।
अब हम गमले के लिए सॉइल मीडिया की बात कर लेते हैं, यानी मिट्टी हमें कितनी परसेंट लेनी है, उसमें कितनी परसेंट हमें कंपोस्ट खाद लेनी है। तो गार्डन सॉइल जो आपके बगीचे की मिट्टी होती है उसको आपको पचास परसेंट लेना है। इसमें आप तीस परसेंट गोबर खाद, दस परसेंट आपको नीम खल या नीम पाउडर और दस परसेंट आपको इसमें सैंड यानी रेत मिला लेनी है। पचास परसेंट आपको गार्डन सॉइल लेनी है, तीस परसेंट आपको गोबर खाद लेनी है, दस परसेंट आपको इसमें नीम खली लेनी है और दस परसेंट आपको इसमें रेत मिला देना है। इस मिक्सचर में आप अपने रोज़ प्लांट को आसानी से ग्रो कर सकते हैं, किसी भी प्लांट को आसानी से लगा सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं फर्टिलाइज़र की। अगर फर्टिलाइज़र यानी खाद की बात की जाए तो गुलाब के पौधे के लिए सबसे अच्छी जैविक खाद मानी गई है। इसमें आप गोबर खाद, वर्मी कंपोस्ट, लीफ कंपोस्ट, कोई भी खाद जो पूरी तरह से ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र हो उसका प्रयोग आप अपने गुलाब के पौधे के लिए कर सकते हैं। आपको प्रत्येक पंद्रह से बीस दिन के अंतराल पे थोड़ी थोड़ी मात्रा में अपने पौधे में इसका प्रयोग करना चाहिए। गर्मी के दिनों में आप बहुत कम मात्रा में इसका प्रयोग करें, अगर ना भी करें तो भी बेहतर रहेगा। गर्मी के दिनों में आपको किसी भी प्रकार की रासायनिक खाद का प्रयोग नहीं करना है। मेरे हिसाब से आप अपने होम गार्डन में यानी घर के बगीचे में कोई भी रासायनिक खाद का प्रयोग बिल्कुल ना करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो अगर थोड़ी सी मात्रा भी आपके रासायनिक खाद की ज़्यादा हो जाती है तो आपका पौधा सूख जाता है। तो गर्मी के दिनों में आप विशेषकर इसका प्रयोग ना करें। अगर आप कर रहे हैं पहले से इसका प्रयोग तो आप बाकी के दिनों में कर सकते हैं, लेकिन गर्मी के दिनों में आपको रासायनिक खाद यानी केमिकल फर्टिलाइज़र का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं कि हमें अपने गमले कहाँ पे रखने चाहिए। तो दोस्तों, अगर आपके पास ज़्यादा स्पेस नहीं है तो आप अपने गमले किसी ऐसी जगह पर रख सकते हैं जहाँ पे कम से कम छः से सात घंटे धूप आती हो। गुलाब के पौधे को छः से सात घंटे की धूप बहुत आवश्यक होती है। अगर आप उसमें धूप नहीं देंगे तो आपका पौधा अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएगा। तो छः से सात घंटे इसके लिए धूप बहुत आवश्यक हो जाती है। तो आपको पौधा ऐसे जगह पे रखना चाहिए जहाँ पे छः से सात घंटे इसको धूप मिल जाए। अधिक गर्मी में आप अपने पौधे को छायादार स्थान पर रख सकते हैं, लेकिन सर्दियों में छः सात घंटे और गर्मी में कम से कम पाँच छः घंटे धूप आप इसको ज़रूर दें। मई जून के गर्मी में आप इसको ग्रीन नेट के नीचे रख सकते हैं या फिर छायादार स्थान पर रख सकते हैं। बहुत गर्मी होने पे आप दिन में दो बार अपने गमले में पानी ज़रूर दें। अगर आप ऐसा नहीं कर सकते हैं तो कम से कम रोज़ाना इसमें शाम को पानी ज़रूर डालें। अगर आप दो बार पानी दे रहे हैं तो सुबह और शाम को दें। अगर आप सिर्फ एक बार ही पानी दे रहे हैं तो आप इसमें शाम को पानी ज़रूर दें। गुलाब के पौधे पे पानी डालते समय आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना होता है। गुलाब के पौधे में जब भी आप पानी दें तो केवल इसकी मिट्टी को ही गीला करें, आपको पूरा प्लांट गीला नहीं करना चाहिए। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो आप समझ लीजिए कि गुलाब के पौधे पे किसी रोग को बुला रहे हैं, तो आपको ऐसा करने से बचना चाहिए। जब भी आप अपने गुलाब के पौधे पे पानी डालें तो हमेशा उसकी मिट्टी में ही डालें, उसके पौधे पे बिल्कुल ना डालें। गुलाब के पौधे पे अधिक फूल पाने के लिए आपको इसकी समय समय पर प्रूनिंग करते रहना है। जब भी आप देखें कि इसमें कोई पत्तियाँ सूख गई हैं, कोई ब्रांच सूख गई है और आपकी फ्लावरिंग हो गई है, उसके बाद में आप इसकी सॉफ्ट प्रूनिंग कर सकते हैं। अगर आपका पौधा ग्राफ्टेड है तो हार्ड प्रूनिंग ना करें, अगर थोड़ा बड़ा हो गया है तो हार्ड प्रूनिंग कर सकते हैं। अगर ग्राफ्टेड पौधा छोटा है तो उसकी सॉफ्ट प्रूनिंग करें। अगर आपने देसी गुलाब लगा रखा है तो आप इसकी हार्ड प्रूनिंग कर सकते हैं।
गुलाब के पौधे के विकास के लिए आप इसमें एप्सम साल्ट का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये कुछ जानकारी थी जिसके माध्यम से आप अपने गुलाब के पौधे पे अधिक फूल प्राप्त कर सकते हैं। आप इसमें समय समय पे पानी डालते रहें, समय समय पे इसमें खाद डालते रहें, अच्छे से अगर देखभाल करते रहेंगे तो आप अपने गुलाब के पौधे से बहुत सारे ढेर सारे फूल प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। कोई अगर जानकारी छूट गई है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ, हम अपने अगले वीडियो में उसको ज़रूर ऐड करेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को Subscribe जरूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।